Hello Baccho, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज हम अपने वीडियो में बात करने वाले हैं Consolation Tournament के बारे में। यूँ तो हम बहुत सारे क्वेश्चंस को ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, लेकिन बहुत से बच्चों का ये डाउट रहता है कि सर Consolation Tournament किस तरीके से होते हैं और उनको किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। तो बहुत सारे कंफ्यूजन के पॉइंट्स होते हैं। मैं बिल्कुल एग्री करता हूं कि बच्चों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, लेकिन आप इस वीडियो में पूरा बने रहिएगा, आपको हर एक जो प्रॉब्लम आप फेस करते हैं उसका यहाँ पर आपको आंसर मिलने वाला है। अपने वीडियो को कहीं पर भी बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे दो टाइप्स में आपको मैं समझाने वाला हूँ कि Consolation Tournament का type 1 और type 2 दोनों आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्वेश्चन जानेंगे कि हम किस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो हमारे लिए क्वेश्चन आया है हमारे सब्सक्राइबर के जरिए, तो यहाँ पे लिखा है draw a fixture of consolation tournament of 10 teams by type 1 and type 2। तो यहाँ पे type 1 और type 2 के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम समझेंगे type 1 होता क्या है। तो type 1 को समझने के लिए आपकी जो बुक है उसको आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे type 1 में, तो कुछ इस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अब मैं आपको यहाँ पर ये चीज़ समझा दूं, अगर सामान्य भाषा में मैं आपको मैं ये समझाऊं तो आपको जो टीमें Consolation Tournament के नॉकआउट राउंड्स में फर्स्ट राउंड जो होता है, जो फर्स्ट राउंड होता है उसमें से जो बाहर हो जाती हैं उन टीमों को Consolation Tournament खिलवाया जाता है, उनके लिए अलग से fixture बनाया जाता है जो टीम फर्स्ट राउंड में आउट हो जाती है एक रेगुलर टूर्नामेंट में से। और साथ ही साथ वहां पे ये इस बात का ध्यान रखना होता है कि 22 उन टीम को दी जाती है जो फर्स्ट राउंड में खेल रही थी और उनको बाई नहीं मिली थी। तो देखिए यहाँ पे in this type of consolation tournament each team gets two opportunity. एक तो रेगुलर आपको जो नॉकआउट हो रहा है उसमें अपॉर्चुनिटी मिल रही है, और सेकंड अपॉर्चुनिटी आपको कब मिल रही है, जब आप Consolation Tournament में खेलते हैं। तो ठीक है, to play the matches the team that are defeated in the first round, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फर्स्ट राउंड में जो टीमें हारती हैं get the opportunity to play in this type of tournament. तो मतलब Consolation Tournament के बारे में बात हो रही है। ठीक है, byes are given to those team which did not get byes in the regular knockout tournament. अब जो आपका Consolation Tournament है तो उसमें उन टीमों को बाइज दी जाएगी जिनको रेगुलर टूर्नामेंट में बाइज नहीं दी गई थी। ठीक है, तो अब इस चीज़ को मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूं कि ये होती क्या चीज़ है, किस तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसा कि ये हमारा क्वेश्चन है जिसमें हम 10 टीम्स को type 1 के अनुसार पहले सॉल्व करेंगे, उसके बाद type 2 के अनुसार सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, solution. Total number of teams कितनी है, 10 है।
ध्यान रखिएगा, नंबर ऑफ टोटल बाइज आपको पता होना चाहिए टू की हाईएस्ट पावर जो टीम के पास हो और उससे ज़्यादा हो, ठीक है। तो टू की पावर टू होने पे फोर होता है, टू की पावर थ्री होने पे एट होता है, टू की पावर फोर होने पे सिक्सटीन होता है। तो यहाँ पे सिक्सटीन क्या है, टेन से ज़्यादा है और पास में है, तो हम करेंगे sixteen minus ten is equal to six बाईस। तो यहाँ पे हमें सिक्स बाईस मिल चुकी हैं, ठीक है। अब रेगुलर राउंड्स यहाँ पे हम इस तरीके से लिख देंगे teams round one, round two, round three and round four. यहाँ पर हम टीम लिख देंगे वन से लेके टेन तक। अब ये जो टेन टीम हमने लिख दी है, अब हमें छः बाईस देनी है। बाईस देने का पैटर्न आप जानते ही हैं। फर्स्ट बाई आपकी लोअर हाफ की लास्ट टीम को, सेकंड जाएगी अपर हाफ की फर्स्ट टीम को, थर्ड जाएगी आपकी लोअर हाफ की फर्स्ट टीम को, और फोर्थ जाएगी आपकी अपर हाफ की लास्ट टीम को, और फिफ्थ जाएगी आपकी लोअर हाफ की सेकंड लास्ट टीम को, और सिक्स्थ जाएगी आपकी अपर हाफ की सेकंड फर्स्ट टीम को। तो यहाँ पर इस तरीके से आपकी बाईस डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। अब इसके बाद नंबर आता है मैचेस कराने का। तो यहाँ पर हम मैच कराएंगे, जो फर्स्ट मैच होगा आपका तीन और चार का होगा, ठीक है। उसके बाद सेकंड मैच होगा सेवन और एट का होगा। तो यहाँ पे हम मैच नंबर भी डाल देते हैं, one two three four five six seven eight and nine. तो यहाँ पे नंबर ऑफ मैचेस नाइन है। अगर यहाँ पे हम निकालते नंबर ऑफ मैचेस तो N minus one formula apply करके लिखते हैं, ठीक है। Ten minus one is equal to nine, तो यहाँ पे नौ मैचेस हो गए। अब यहाँ पे हम, जबकि हम Consolation Tournament के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट राउंड्स में जो मैचेस हो रहे हैं उसमें वन और टू और सेकेंड राउंड में जो थ्री फोर फाइव सिक्स है, तो इस तरीके से आपका जो पहला और दूसरी टीम के मैचेस होंगे वो सेकेंड राउंड में हो रहे हैं, लेकिन जो टीम आउट हुई है वो कौन सी हुई है, वन हुई है। उसके बाद यहाँ पे तीन नंबर की जो टीम है वो आउट हुई है, तीन और चार का मैच हुआ जिसमें तीन हार चुकी है। यहाँ पे आपकी पांच नंबर की टीम हार चुकी है, ये सेकेंड राउंड में मैच फोर के साथ हुआ था। इसके बाद सिक्स, यहाँ पर आपको डाउट होगा कि फर्स्ट राउंड की बात कर रहे थे कि फर्स्ट राउंड में हारने वाली टीमों को दोबारा खेलने का मौका दिया जाता है। अब यहाँ पे ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पे बाईस आ चुकी हैं, तो बाईस आने के बाद फर्स्ट और सेकेंड राउंड को एक फर्स्ट राउंड की तरह ही ट्रीट किया जाता है, ठीक है। तो बच्चों आपको इस बात का यहाँ पर ध्यान रखना है कि जैसा कि आपको स्टेटमेंट में कहा गया था फर्स्ट राउंड में हारी हुई टीमों को लेकर मैच कराए जाते हैं Consolation Tournament के अंतर्गत। तो यहाँ पर आपको इस बात का साफ-साफ ध्यान रखना है कि फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड को फर्स्ट राउंड की हारी हुई टीमों में ही काउंट किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर बाईस दी जाती है, तो वो बाईस मिलने के कारण वो सेकेंड राउंड में खेलती हैं, लेकिन उनके फर्स्ट राउंड की तरह ट्रीट किया जाता है। तो जो भी टीमें इनमें से हारी हैं वो हमने वन, थ्री, फाइव, सिक्स, एट और टेन निकाल ली हैं, ठीक है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है ये हमारे फर्स्ट राउंड में हारी हुई टीमें हैं जो शुरुआती दौर पर जो अपने मैच खेलती हैं। अब इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो।
आपको वहां पे ब्रैकेट में लिखना है encircle teams are defeated teams in the first round. Total number of defeated teams is equal to 6. Number of byes is equal to 8 minus 6. 8 minus 2 यहाँ पर इसलिए हुआ है क्योंकि टीमों की संख्या है 6 और हमारी 2 की पावर में हाईएस्ट 8 होता है और वो 6 के पास है, तो 8 minus 6 is equal to 2, 22 हो गई। अब हमें इस चीज़ का फिक्सचर बनाने के टाइम पे ध्यान रखना होता है कि जैसा कि स्टेटमेंट में कहा गया था उन टीमों को 22 दी जानी है जिनको रेगुलर टूर्नामेंट में 22 नहीं मिली थी। तो हमें पता है यहाँ पे दो 22 दी जानी है और वो जो टीमें हैं जैसे कि 3 और 8, ये वो टीमें थीं जिनको फर्स्ट राउंड में 22 नहीं मिली थी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते 3, यहाँ पे इसको 22 नहीं मिली थी और यहाँ पे 8 है, इसको यहाँ पर 22 नहीं मिली थी। तो यहाँ पे हमने 3 और 8 को अपर और नीचे यहाँ पे लोअर हाफ में डाल दिया है। उसके बाद जो बाकी हारी हुई टीम थी 1, 5, 6 एंड 10, उनको वैसे के वैसे लिख दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे जो मैच होगा पहली टीम का पांचवी टीम के साथ होगा, इसमें 1 टीम आपकी विन कर जाएगी, 6 का 10 के साथ होगा, 6 विन कर जाएगी और जिनको बाई मिली थी वो सेकेंड राउंड में खेलेंगे और वहाँ पे जीत जाती है आपकी 1, 1 का मैच होता है 3 के साथ, तो यहाँ पे 1 जीत गई। और यहाँ पर आपका 6 का मैच होगा 8 के साथ, तो यहाँ पर आपकी 8 विन कर जाएगी। और उसके बाद आपका मैच होता है थर्ड राउंड में पहली टीम का और आठवीं टीम का, तो यहाँ पर इनका मैच होने के बाद आपको विनर मिलता है, 1 टीम आपकी विनर हो जाती है। तो फर्स्ट जो टाइप होता है आपका, जो पहला तरीका होता है Consolation Tournament का, वो इस तरीके से ही होता है। अगर वहाँ पे बाइज इंक्लूड होती हैं तो आपको फर्स्ट और सेकंड राउंड को फर्स्ट राउंड की तरह ट्रीट करना होता है। हारी हुई टीमों को Consolation Tournament में पोजीशन देनी होती है इस आधार पे कि आपको रेगुलर टूर्नामेंट में जिन टीमों को बाइज नहीं दी गई थी उनको यहाँ पर बाइज मिल पाए। उसके बाद आपको इसमें मैच करा देने होते हैं, मैच कराने के बाद आपको उसका विनर मिल जाता है। तो अब इसके बाद हम बात करते हैं टाइप सेकंड के बारे में। तो अब टाइप सेकंड किस तरीके से Consolation Tournament में टाइप फर्स्ट से अलग होती है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि in this type of consolation tournament the teams defeated in all the rounds. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो टीम सभी राउंड्स में हारती हैं उन टीमों को आपका Consolation Tournament में खिलाया जाता है। Are given an additional opportunity to take part in the competition. अब इस तरीके के क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे total number of teams 10, number of byes 16 minus 10 is equal to 6 byes, regular rounds टीम आप इस तरीके से लिख लेंगे। उसके बाद राउंड वन टू थ्री फोर, ठीक है, सिक्सटीन क्योंकि टू की पावर फोर होने पे तो राउंड फोर है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे one two three four five six ten तक लिख दिया है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपके सेकेंड राउंड में जो बाईस के मैचेस हो रहे हैं वो कहाँ हो रहे हैं। पहले का मैच हो रहा है सेकंड का, सेकंड राउंड में, लेकिन यहाँ पे टीम कौन सी हारी है, वन हारी है। मैंने डबल लाइन कर दी है, आप यहाँ देख सकते हैं जो टीमें हारी है उनके नीचे हमने डबल लाइन कर दिया है। तीसरे नंबर की टीम हारी है, यहाँ पे फोर जीत गई थी। उसके बाद यहाँ पर सिक्स नंबर की हारी है, एट नंबर की हारी है और सेवन नंबर की टीम हारी है। तो यहाँ पे आप फिक्सचर को ध्यान से देख लीजिए और समझ लीजिए, ठीक है। यहाँ पे जो बाईस दी गई है वो ठीक यहाँ पर जो बाईस है उसी के पैटर्न पे दी गई है। पहली यहाँ, दूसरी यहाँ, तीसरी यहाँ, चौथी यहाँ, पांचवी यहाँ, छठवीं यहाँ, तो बाईस सेम दी गई है। अब यहाँ पे फर्स्ट राउंड में जो मैच हुए थे तीन और चार का हुआ और उसके बाद सेवन और एट का हुआ, ठीक है। इसके बाद सेकेंड राउंड में आपका पहली और दूसरी टीम का हुआ, उसके बाद आपका हुआ मैच फोर का हुआ फाइव के साथ, यहाँ पे फाइव ने विन कर लिया, ठीक है, फोर हार गई यहाँ पर। तो यहाँ पर भी आपके मैच हुआ सेवन का सिक्स के साथ, सिक्स हार गई। उसके बाद आपका हुआ नाइन का टेन के साथ, तो यहाँ पे आपकी नाइन हार चुकी है और यहाँ पर ये अगले जो मैच होगा थर्ड राउंड में वहाँ पे आपकी टेन हार जाएगी, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पर आपको ये समझना है कि जो टीमें हारी हैं, जैसे आप देखिए ये टीम हारी, ये हारी, ये हारी, ये हारी, ये हारी, उसके बाद फोर हारी है, टू हारी है, टेन हारी है, ठीक है, और फाइव हारी है। तो ये जितनी भी टीमें हैं अब इनके मैच हम किस तरीके से कराएंगे, तो अब आ जाते हैं हम यहाँ पर। आपको इस तरीके से स्टेटमेंट लिखना होगा इन the above fixture. हम यहाँ पर इसको शो भी करते रहेंगे साथ में ताकि आपको समझने में कोई परेशानी ना हो। In the above fixture of ten teams the teams three eight are the loser of first round. यहाँ पे तीसरी और आठवीं जो टीम है आप देख सकते हैं, <clears throat> यहाँ पे थर्ड टीम और एट टीम जो हारी है वो फर्स्ट राउंड में हारी है, ठीक है। इसके बाद team one four six nine, team one four six and nine, ये आपकी सेकेंड राउंड में हार गई है। उसके बाद आपकी सेकेंड और टेन आपकी थर्ड राउंड में हार गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैच हुआ ये सेकेंड और टेन ये आपके थर्ड राउंड में हारी है। उसके बाद फोर्थ राउंड में आपकी एक टीम हारी थी जो फाइनल मैच के लिए खेल रही थी, तो यहाँ पे पांचवें नंबर की टीम हार गई है। अब फिक्सचर कैसे तैयार करेंगे, देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बहुत ज़रूरी है।
लूजर्स टीम तीन आठ एक चार छः नौ। अब बाईस कितनी देनी है? दो देनी है, क्योंकि टीमों की संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः, छः है, तो बाईस हो गई आपकी। आठ से छः को घटाएंगे दो बचेगी, तो यहाँ पे एक यहाँ आ गई, एक यहाँ आ गई। उसके बाद आपका मैच हुआ आठ और एक का, आठ जीत गया। चार और छः का मैच हुआ, चार जीत गया। इसके बाद आपका तीन का और आठ का मैच होगा, तो यहाँ पे आपकी आठवीं टीम हार जाएगी, तो यहाँ पे आपकी थर्ड टीम ने विन कर लिया। उसके बाद आपका फोर का मैच होगा नाइन के साथ, तो यहाँ पे आपकी फोर हार चुकी है, नाइन ने विन कर लिया। अब यहाँ पे जो थर्ड राउंड में जो टीमें हारी थी, कौन कौन सी, दूसरे और दस नंबर की टीम हारी थी, तो तीन का मैच होगा दो के साथ और नौ का मैच होगा दस के साथ। तो यहाँ पे इन दोनों में मैच होने के बाद यहाँ पे टेन ने जीत लिया और यहाँ पर किसने, सेकंड ने जीत लिया। अब इन दोनों में आपस में मैच होगा, ठीक है, और इन दोनों में आपस में मैच होने के बाद जो टीम जीत कर आई है वो टू आई है, टेन हार गई है। अब टू का मैच किस टीम के साथ है, उस टीम के साथ जो फोर्थ राउंड में हार चुकी थी अपने रेगुलर टूर्नामेंट में। तो यहाँ पर हमको जो विनर मिलेगा टीम फाइव मिल जाएगी और ये हमारा विनर हो गया। तो उम्मीद है दोस्तों ये हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारा वीडियो आपको अगर पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें। अगर अभी भी आपको Consolation Tournament से रिलेटेड कोई भी डाउट है या प्रॉब्लम है, आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं। आप हमारे इंस्टा पे हमें फॉलो कर सकते हैं, प्रबल ट्रिपल वन फोर हमारी इंस्टा की आईडी है। साथ ही साथ हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मोबाइल नंबर हमारा मिल जाएगा, जिस पर आप हमें व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, क्योंकि वो नंबर आपके व्हाट्सएप के लिए ही अवेलेबल है। तो अगले वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय भारत।